नमस्कार दोस्तों, आपका स्वागत है आपके अपने चैनल 4studypower में। आज हम इस वीडियो में देखने वाले हैं 12th class के हिंदी का मॉडल पेपर जो 2021 में आया हुआ है। तो आपसे एक छोटा सा रिक्वेस्ट है कि आप शुरू से अंत तक जरूर बने रहिएगा इस वीडियो के साथ, और अगर आप इस चैनल पे नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर, आ, बेल आइकन को ऑल पे सेलेक्ट कर लें ताकि आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिले और कोई भी वीडियो आप मिस ना कर पाएँ। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। पहला प्रश्न दिया हुआ है, स्नेहमग्न शब्द कौन सा समास है? तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, तत्पुरुष समास। नेक्स्ट प्रश्न है, विक्रमादित्य शब्द का संधि विच्छेद है। यहाँ पे चार ऑप्शन है, इसमें से आपका सही ऑप्शन हो जाएगा option number B, Vikram plus Aditya. ठीक है, नेक्स्ट प्रश्न हम देखते हैं। नेक्स्ट प्रश्न थ्री नंबर क्वेश्चन दिया हुआ है, शुद्ध वाक्य है। यहाँ पे चार ऑप्शन है। ऑप्शन नंबर ए लिखा हुआ है, साहित्य और जीवन का घोर संबंध है। ऑप्शन नंबर बी है, आपका पत्र सधन्यवाद सहित मिला। ऑप्शन नंबर सी है, हमारी सौभाग्यवती कन्या का विवाह होने जा रहा है। ऑप्शन नंबर डी है, हमारी आयुष्मती कन्या का विवाह होने जा रहा है। इसका सही आंसर हो जाएगा, यहाँ पे शुद्ध वाक्य क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर ए, साहित्य और जीवन का घोर संबंध। नेक्स्ट हमारा चौथा प्रश्न है, घोड़ा शब्द कौन सा संज्ञा है? घोड़ा जो शब्द है वो कौन सा संज्ञा है? यहाँ पे चार ऑप्शन है, इसमें से आपका सही ऑप्शन हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, जातिवाचक। फाइव नंबर क्वेश्चन देखते हैं। फाइव नंबर क्वेश्चन दिया हुआ है, उनायक शब्द का संधि विच्छेद है। उनायक शब्द का संधि विच्छेद क्या होता है? यहाँ पे चार ऑप्शन है, इसमें से आपका सही ऑप्शन हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, उत प्लस नायक। नेक्स्ट सिक्स नंबर क्वेश्चन है, नदी शब्द है। नदी शब्द कैसा है? ऑप्शन नंबर ए दिया हुआ है स्त्रीलिंग, ऑप्शन नंबर बी है पुल्लिंग, ऑप्शन नंबर सी है उभयलिंगी और ऑप्शन नंबर डी दिया हुआ है इनमें से कोई नहीं। इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, स्त्रीलिंग। ठीक है, सेवन नंबर क्वेश्चन हम देखते हैं। सेवन नंबर क्वेश्चन हमारा दिया हुआ है, श्याम ने मिठाई खाई कौन कारक है? श्याम ने मिठाई खाई ये कौन सा कारक है, इसके बारे में आपसे पूछा जा रहा है। चार ऑप्शन में आपका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, कर्ता कारक। नेक्स्ट हमारा एट नंबर क्वेश्चन है, अनुराग शब्द का विलोम होगा। अनुराग शब्द का विलोम क्या होगा? यहाँ पे चार ऑप्शन में से आपका सही ऑप्शन हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, विराग। नेक्स्ट प्रश्न है, नाइन नंबर क्वेश्चन हमारा दिया हुआ है, यथार्थ शब्द का संधि विच्छेद है। इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, यथा प्लस अर्थ। नेक्स्ट प्रश्न है, पदबंध के कितने प्रकार हैं? पदबंध के कितने प्रकार हैं? इसके प्रकार होते हैं तीन, यानी ऑप्शन नंबर बी सही आंसर है। नेक्स्ट इलेवन नंबर क्वेश्चन देखते हैं। इलेवन नंबर क्वेश्चन दिया हुआ है, मोर शब्द का पर्यायवाची है। मोर शब्द का क्या पर्यायवाची होता है? इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, सारंग। नेक्स्ट हमारा प्रश्न है बारह नंबर क्वेश्चन, प्रकाश शब्द का लिंग निर्णय करें। प्रकाश शब्द कौन सा लिंग का होता है, इसके बारे में आपसे पूछा जा रहा है इस प्रश्न में। तो इसके फर्स्ट ऑप्शन दिए हुए हैं स्त्रीलिंग ऑप्शन नंबर बी है, पुल्लिंग और ऑप्शन नंबर सी है उभयलिंगी और ऑप्शन नंबर डी दिया हुआ है इनमें से कोई नहीं। इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, पुल्लिंग। नेक्स्ट प्रश्न देखते हैं, बनावट के अनुसार शब्द के कितने भेद हैं? इसके सही आंसर हो जाएंगे ऑप्शन नंबर सी, तीन। चौदह नंबर क्वेश्चन हमारा दिया हुआ है, यहाँ से चले जाओ वाक्य है। यहाँ से चले जाओ वाक्य यहाँ पे पूछा जा रहा है ये कौन सा वाक्य है, तो यहाँ सही आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर बी, आज्ञाबोधक। ठीक है, पंद्रह नंबर क्वेश्चन में दिया हुआ है, अपने पाँव पर कुल्हाड़ी मारना, इस मुहावरे का क्या अर्थ है, इससे में पूछा जा रहा है आपसे। तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, अपनी हानि खुद पहुंचाना। ठीक है, अपनी हानि खुद पहुंचाना इसका अर्थ होता है। नेक्स्ट प्रश्न है, बालक शब्द में प्रत्यय है, बालक शब्द में कौन सा प्रत्यय होता है? इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी अक। नेक्स्ट प्रश्न हमारा सत्रह नंबर क्वेश्चन दिया हुआ है, बदनाम शब्द में उपसर्ग है। ऑप्शन नंबर ए है ब, ऑप्शन नंबर बी है अद, ऑप्शन नंबर सी दिया हुआ है बदन और ऑप्शन नंबर डी है बद। इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी बद। नेक्स्ट प्रश्न है, रात हुई और तारे निकले वाक्य है। ऑप्शन नंबर ए है सरल वाक्य, ऑप्शन नंबर बी है साधारण वाक्य, ऑप्शन नंबर सी है संयुक्त वाक्य और ऑप्शन नंबर डी दिया हुआ है मिश्र वाक्य। इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी साधारण वाक्य। नेक्स्ट उन्नीस नंबर क्वेश्चन हम लोग देखते हैं। उन्नीस नंबर क्वेश्चन में दिया हुआ है महात्मा शब्द कौन समास है? महात्मा जो शब्द है वो कौन सा समास है? ऑप्शन नंबर ए है बहुव्रीहि समास, ऑप्शन नंबर बी दिया हुआ है कर्मधारय समास, ऑप्शन नंबर सी है दंत समास, ऑप्शन नंबर डी दिया हुआ है तत्पुरुष समास। इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी कर्मधारय समास। नेक्स्ट प्रश्न है, इसे कौन ना स्वीकार करेगा सर्वनाम है। इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी प्रश्नवाचक। क्वेश्चन नंबर इक्कीस दिया हुआ है, नववधु शब्द कौन सा समास है? इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए कर्मधारय समास। नेक्स्ट प्रश्न है, मैदान शब्द का विशेषण है। इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी मैदानी। नेक्स्ट प्रश्न हमारा दिया हुआ है तेईस नंबर क्वेश्चन, देखते हैं तेईस नंबर क्वेश्चन दिया हुआ है, पढ़ने योग्य के लिए एक शब्द है। ऑप्शन नंबर ए है पठन, ऑप्शन नंबर बी है पठनीय, ऑप्शन नंबर सी दिया हुआ है पढ़ाकू और ऑप्शन नंबर डी है पठ। तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी पठनीय। नेक्स्ट प्रश्न है, भला शब्द कौन विशेषण है? इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी गुणवाचक विशेषण। नेक्स्ट प्रश्न हमारा दिया हुआ है, व्याकुल शब्द का संधि विच्छेद है। इसका सही आंसर क्या होगा? ऑप्शन नंबर ए, इसका सही आंसर होगा we plus आकुल। ठीक है, नेक्स्ट प्रश्न हम लोग देखते हैं, विशेष शब्द का विलोम है। विशेष शब्द का विलोम क्या है? इसका सही आंसर क्या है? ऑप्शन नंबर ए अविशेष। ठीक है, नेक्स्ट प्रश्न हमारा है, पेट में चूहे कूदना मुहावरे का क्या अर्थ होता है? इसका अर्थ होता है जोर से भूख लगना, यानी जोर की भूख लगना। ठीक है, ऑप्शन नंबर डी आपका सही आंसर होगा। क्वेश्चन नंबर 28 दिया हुआ है, फैसला शब्द है। इसका सही आंसर आपको कमेंट बॉक्स में बताना है। नेक्स्ट प्रश्न देखते हैं, जिसे भय नहीं है एक शब्द इसके लिए यूज किया जाता है, वो कौन सा शब्द है? वो होता है निर्भय। ठीक है, ऑप्शन नंबर ए आपका सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट प्रश्न हमारा है, रचना की दृष्टि से क्रिया के कितने भेद होते हैं? ऑप्शन नंबर ए है एक, ऑप्शन नंबर बी है दो, ऑप्शन नंबर सी है तीन और ऑप्शन नंबर डी दिया हुआ है चार। तो इसका सही आंसर क्या होगा? ऑप्शन नंबर बी दो। नेक्स्ट प्रश्न हम देखते हैं, इकतीस नंबर क्वेश्चन हमारा दिया हुआ है, जिसके रूप में लिंग, वचन, पुरुष, कारक, काल आदि के कारण कोई विकार उत्पन्न नहीं होता है उसे कहते हैं। ऑप्शन नंबर ए दिया हुआ क्रिया अव्यय, ऑप्शन नंबर सी है विशेषण, ऑप्शन नंबर डी है सर्वनाम। तो इसका सही आंसर क्या होगा? ऑप्शन नंबर बी अव्यय। ठीक है, नेक्स्ट प्रश्न हमारा है गिरोह शब्द कौन संज्ञा है? गिरोह शब्द जो है वो कौन सा संज्ञा है? ऑप्शन नंबर ए दिया हुआ है समूहवाचक संज्ञा, ऑप्शन नंबर बी है जातिवाचक संज्ञा, ऑप्शन नंबर सी है व्यक्तिवाचक संज्ञा और ऑप्शन नंबर डी दिया हुआ है भाववाचक संज्ञा। तो इसका सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए समूहवाचक संज्ञा। तैंतीस नंबर क्वेश्चन देखते हैं। तैंतीस नंबर क्वेश्चन दिया हुआ है अज्ञान शब्द कौन समास है? इसका सही आंसर क्या होगा? ऑप्शन नंबर ए तत्पुरुष समास। नेक्स्ट प्रश्न है वह कौन है जो वहां भाषण दे रहा है? सर्वनाम है इसका। इसका सर्वनाम क्या है? ऑप्शन नंबर ए है निश्चयवाचक, ऑप्शन नंबर बी है अनिश्चयवाचक, ऑप्शन नंबर सी दिया हुआ शब्दवाचक और ऑप्शन नंबर डी है प्रश्नवाचक। इसका सही आंसर क्या होगा? ऑप्शन नंबर सी आपका सही आंसर होगा संबंधवाचक। नेक्स्ट प्रश्न है पैंतीस नंबर क्वेश्चन हमारा दिया हुआ है क्रोध शब्द का पर्यायवाची है। ऑप्शन नंबर ए है तूफान, ऑप्शन नंबर बी है कंज, ऑप्शन नंबर सी है कोप और ऑप्शन नंबर डी दिया हुआ है खर। तो इसका सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी कोप। अगला प्रश्न हमारा दिया हुआ है संपूर्ण क्रांति किस लेखक की रचना है? इसका सही आंसर होगा option number A Jayaprakash Narayan. Next प्रश्न है सुदृढ़ गोष्ठी किसे कहते हैं? इसका सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी यूरोप के काव्य कला प्रवीण विद्या मंडली को। ठीक है, नेक्स्ट प्रश्न हमारा है अड़तीस नंबर क्वेश्चन हमारा दिया हुआ है लहना सिंह के भतीजे का क्या नाम था? इसका सही आंसर होगा option number A Kirat Singh. Next प्रश्न है उसने कहा था कहानी में पलटन का विदूषक कौन था? ऑप्शन नंबर ए है Lahna Singh, option number B है वजीरा सिंह, ऑप्शन नंबर सी है हजारा सिंह और ऑप्शन नंबर डी दिया हुआ है किरत सिंह। तो इसका सही आंसर हो जाएगा option number B Wazira Singh. Forty number question हमारा दिया हुआ है निम्न में से कौन लेखक थियोसोफिकल सोसाइटी से जुड़े हुए थे? इसका सही आंसर हो जाएगा option number D Uday Prakash. Next हमारा फोर्टी वन क्वेश्चन नंबर हमारा दिया हुआ है उदय प्रकाश किस पत्रिका के सहायक संपादक थे? ऑप्शन नंबर ए है ब्लीच, ऑप्शन नंबर बी है संडे मेल और ऑप्शन नंबर सी दिया हुआ है inner star, option number D है इंडिया टुडे। तो इसका सही आंसर होगा option number D India Today. Forty two question number है शिक्षा पाठ के रचयिता कौन है? ऑप्शन नंबर ए है Mohan Rakesh, option number B है Sachidanand Hiranand Vatsyayan Agyeya, option number C है मलियज, ऑप्शन नंबर डी है जे कृष्ण मूर्ति। ठीक है, जे कृष्ण मूर्ति हमारा डी ऑप्शन नंबर है। तो इसका सही आंसर होगा option number D J Krishnamurti. अगला प्रश्न देखते हैं। अगला प्रश्न हमारा है तिरिछ कहानी किस शैली में लिखी गई है? इसका सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी आत्मकथ्यात्मक शैली में। ठीक है, 44 नंबर क्वेश्चन हमारा दिया हुआ है, मलयज का मूल नाम है। ऑप्शन नंबर ए है Narpat Srivastava, option number B है Rahul Srivastava, option number C दिया हुआ है Nirmal ji Srivastava, option number D दिया हुआ है भरत जी श्रीवास्तव। इसका सही आंसर होगा option number D Bharat ji Srivastava. Next प्रश्न है, देहरादून में अप्रेंटिस की नौकरी किस लेखक ने की? इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी नामवर सिंह ने। ठीक है, नेक्स्ट प्रश्न है, नामवर सिंह द्वारा लिखित परगीत और समाज क्या है? ऑप्शन नंबर ए है एकांकी, ऑप्शन नंबर बी है आत्मकथा, ऑप्शन नंबर सी दिया हुआ है यात्रा वृत्तांत, ऑप्शन नंबर डी है निबंध। तो इसका सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी निबंध। 47 नंबर क्वेश्चन दिया हुआ है, मोहन राकेश के बचपन का नाम क्या था? इसका सही आंसर होगा option number A Madan Mohan Guglani. Next प्रश्न है, बालू की डगरों के बीच खोई सी रह गई है ये धाराएं जो कभी वनश्री के ढके वक्ष स्थल में किलकती रहती थी, प्रस्तुत पंक्ति किस पार्ट में है? इसका सही आंसर आपको कमेंट बॉक्स में बताना है। तो नेक्स्ट प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। नेक्स्ट प्रश्न हमारा दिया हुआ है, जगदीश चंद्र माथुर द्वारा लिखा गया ओ सदा नीरा कैसा निबंध है? ऑप्शन नंबर ए है व्यंग्यात्मक है, ऑप्शन नंबर बी है व्यक्ति भाव और वस्तु प्रधान है, ऑप्शन नंबर सी है हास्य प्रधान है, ऑप्शन नंबर डी दिया हुआ है ललित्य प्रधान है। तो इसका सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी। इस वीडियो का लास्ट प्रश्न हम लोग देखते हैं, सूरदास किस भाषा के महान कवि हैं? ऑप्शन नंबर ए है राजस्थानी, ऑप्शन नंबर बी दिया हुआ है ब्रज भाषा, ऑप्शन नंबर सी है खड़ी बोली और ऑप्शन नंबर डी दिया हुआ है अवधी। तो इसका सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी ब्रज भाषा। तो दोस्तों इस वीडियो में यहीं तक, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thanks for watching.